हलो फ्रेंट्स, यूनिवर्सल टेकनोलोजी फॉर ब्लाइंड में आप सब का स्वागत है मैं हूँ आशिम और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक गेम की अप्लिकेशन को और ये गेम जो है क्रिकेट से रेलेटेड है और पूरी तरीके से एकसिसिबल है ये गेम तो इस गेम का नाम है क्रिकेट मास्टर्स कैप्टन्स गेम पूरा नाम इसका ये है और आप इस गेम को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं इस्क्रिप्शन में लिंक देदू हो तो आप चाहें से वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो और 4.0 की से स्टार रेटिंग मिली हुई है और जो साइज इस का वो है 7.7 MB स्पेलिंग मैं आपको बता देता हूँ स्पेलिंग है इसकी C-R-I-C-K-E-T किरिकेट मास्टर्स M-A-S-T-E-R-S मास्टर्स कैप्टन्स गेम C-A-P-T-A-I-N-S कैप्टन्स गेम G-A-M-E गेम तो अब हम इस एप्लिकेशन को ओपन करेंगे और इस गेम को कैसे खेलना है वो हम एप्लिकेशन देखते हुए ही सारा समझ लेंगे ठीक है क्लिक किया उसका आइकन पर तो इसका होम पेज आ गया है ये गूगल गेम से में साइन इन हो रहा है पर हम बैक करके से रोकेंगे ठीक है तो गूगल गेम में जब हम साइन इंग करते हैं तो आप अपनी अचीवमेंट्स और जो लीडर बोर्ड है उसे देख सकते हैं, compare कर सकते हैं और उसमें और भी बहुत सारे option आपको मिल जाते हैं नेक्स पे क्लिक करेंगे तो इसमें आप अपनी टीम का aggression चेंज कर सकते हैं अगर आप बैटिंग कर रहे हैं और विकेट किरेंगे गिर रहे हैं आपके तो आप आप डिफेंड कर सकते हैं डिफेंड मोड में खेल सकते हैं और अगर स्कोर ज्यादा है और आप चेज कर रहे हो तो फिर अटेक मोड में आप गेम को खेल सकते हो नेक्स पर क्लिक करेंगे तो आप जब बॉलिंग करेंगे तो आपने जो बॉलर है उनको बदलते रहें ताकि उनकी एनरजी जो है फ्रेश रहे लो ना हो क्योंकि अगर लो होगी उनकी एनरजी तो जो बैट्समेन है वो उनके अटेक करेंगे और जादर जादर रन बनाएंगे और आपके लिए भी यह कहा है कि अगर आप बैटिंग कर रहे हैं तो आप तब उनके बॉल्स पर हिट कीजिए जब वो लो उनके एरेजी हो जाए टायरेड हो जाए वो कैसे सब होगा वो हम गेम के दौरान देखेंगे नेक्स्ट करेंगे तो बस नेक्स्ट के बटन पर वो क्लिक करना रहता है और जो है सब्सक्राइब होता है और वो कंडिशन के साफ से होता है अगरेशन पर वैदर कंडिशन पिचट पर तो यह सारी जो है चीज़ें इसमें देखी जाती है फिर आपका स्कूर जनरेट होता है अब यहां क्या कौन कौन से option है वो देखेंगे तो सबसे पहले leaderboard और इसमें आप चेक कर सकते हैं कि top कौन करना है leaderboard में इसमें achievement चेक कर सकते हैं achievement आपको देखने हो तो इसमें आप क्लिक कर सकते हैं game setting तो इसमें setting चेक कर सकते हैं यह हम चेक करेंगे आखरी में न्यू सीरीज खेलने के लिए जब आप game खेलना शुरू कर देते हैं तब आप एक resume series का भी option आजाता है अगर कोई आप resume मतब series खेल रहे हैं तो उससे फिर से खेलने के लिए sign in google games में sign in करने के लिए share with friends friends के साथ share करने के लिए how to play तो कैसे game खेलना है वो देखना हो तो आप इसपे क्लिक कर सकते हैं rate app को rate करने के लिए बस तो setting देख लेते हम पहले इसपे क्लिक करेंगे background music enable on तो जो background music है वो on है sound effect तो जब इसमें six या four लगता है या फिर कोई out होता है तो sound effect आता है तो वह भी अभी on है आप चाहता off भी कर सकते हैं यहां से pop-ups जब बैट्समें 50 या 100 करता है तब pop-up मेसेज आता है और baller जब wicket लेता है तब pop-up मेसेज आता है तो यह on है आप है अभी ठीक है यहां से back करेंगे और अब हम गेम स्टार्ट करेंगे न्यू सीरीज पर क्लिक करके सबसे पहले सीरीज टाइप सेलेक्ट करना है कैसी सीरीज खेलेंगे हम इसके बाद क्या है अगर वर्ल्ड कप खेलना है तो उसके बाद एशिया कप भी आप खेल सकते हो तो वन ओन वन ही हम खेलेंगे कि उसके सेलेक्ट है और स्वाइब करेंगे अब गेम का फॉर्मेट क्या होगा टेस्ट मैच वन डेज या फिर ट्वैंटी ट्वैंटी तो ट्वैंटी ट्वैंटी पर सेलेक्टेड है तो उसी पर हम रहने देंगे और स्वाइब करेंगे तो टीम सेलेक्ट करने के लिए अब आये है ओप्शन अपनी टीम सेलेक्ट करनी है तो नो टीम है है इसमें तो हम सेलेक्ट करेंगे और इंडिया पे सेलेक्ट है तो हम और स्वाइब करेंगे और मीचे जाएंगे जहां पर आप्ओनेंट की टीम सेलेक्ट करने है तो घर तो यहां पे स्वाइब करेंगे सेलेक्ट अपोनेंट टीम तो नॉटी में है आप स्वाइप करकर के देख लेना ठीक है और न्यूजिलेंट पर क्लिक कर दिया तो अब नीचे कंटीनू है उस पर क्लिक करना है कंटीनू बटन क्लिक कर दिया तो पहला जो है टी ट्वेंटी हो रहा है आप लेंड में स्वाइप करेंगे हैं स्टार्ट मैच बटन है उस पर क्लिक करते थे हैं और जब स्टार्ट मैच पर क्लिक किया है तो यहां पर प्लियर स्लेक्ट करने तो हम स्लेक्ट करेंगे रोज शर्मा स्लेक्ट करें रोज शर्मा स्टावन स्लेक्ट कर लेते हैं विराट खोली स्लेक्ट कर लेते हैं स्लेक्ट कर लेते हैं तो यहां पर आप नीचे टेच करकर देख सकते हो तो पांच स्लेक्ट कर लेते हैं हमने फार्दिक पांडिय को भी स्लेक्ट कर लेते हैं अब बॉलर स्लेक्ट कर लेते हैं पांच स्लेक्ट कर लेते हैं मुहमद शामी स्लेक्ट कर लेंगे जसमें दर बॉम्रा को भी दो प्लेयर और स्लेक्ट करने के यादव को भी स्लेक्ट कर लिया जब इन जड़ेजा को भी स्लेक्ट कर लेते हैं कंटिनू पर क्लिक करेंगे तो 11 जड़ेयर स्लेक्ट करने थे कर लिये कंटिनू पर क्लिक कर दिया तो इंडिया वर्सिस न्यूजीलेंड है और टॉस का टाइम है और अब स्लेक्ट करने आपको हैड या टेल तो हैड हम स्लेक्ट करेंगे टेल्स नहीं क्या हेड किया थीगे और बटन है टाउस नहों पर क्लिक करेंगे और मैं टाउस जीट गया हूँ तो मैं बॉलिंग पहले करूँगा और बॉलिंग बॉलिंग पर क्लिक कर दिया और ओपनिंग बॉलर स्लेक्ट करने तो फास्ट बॉलर से ओपनिंग करूँगा तो पूरी इंफोमेशन है उनकी और एनर्जी फ्रेश बोलें तो ही हमें उने सेलेक्ट करना है ठीक है तायर या इसमें कंडिशन ओन रहे थी वह बोलेंगे तो नहीं सेलेक्ट करेंगे ठीक है वह मस्चमी को इसलेक्ट कर लेंगे अब कंटिणू तो बैटिंग सर्फेस आज तो अच्छी है और धूब भी निकली हुई है वेदर कंडिशन बताते हैं और पहले जब मैं इस गेम को चेक करना थे तब वेदर कंडिशन अच्छी नहीं थी और बैटिंग की जो कंडिशन थी वो भी खराबती है ना तो इस बार ही चेंज होके आया है तो इसमें ऐसे ही वेदर अलग अलग रहेगा तो आज तो वेदर अच्छा है और यहां स्वाइब करके देखें क्या क्या है फर्स्टी ट्वेटी ऑकलेंड मौर अप्शन में देख लें देखा है मौर अप्शन दवाया सैटिंग देख चुके हैं शेर अप जिरो हंड्र आउर्स दो दो यह ऑप्शन है बस बैक करते हैं यहां से मौर अप्शन के बाद है गेम प्ले तो जो गेम हम खेल रहे हैं उस पर ही सेलेक्ट है यह इन्फो टैप में आप इंफोमेशन देख सकते हो मैच की और स्कोर कार्ड में स्कोर कार्ड चेक कर सकते हो मैच स्टेटस चेक कर सकते हो तो जब आप जादा गिम खेल लेते हो तब यह सब आप उन में देख सकते हो ठीक है जो यह ऑप्शन इंफो है मैच स्टेटस है यह उनका पूरा स्कोर कार्ड है जीरो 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 अभी तो कुछ स्टार्ट नहीं हुआ है वर्सस इंडिया बस हमें नेस्ट ओवर पर क्लिक करना है और फिर बॉलिंग वह अपने आप ही फेकते हैं और जो भी रन जिस बॉल पर वो लोग हासिल करते हैं तो वो लिखे आ जाते हैं और जो इंडिया टी में उसकी बॉलिंग ऐगरेशन हम चेक कर सकते हैं यूज क्वेंजर शेये जो अग्रेशन है वो डिफेंड पर सैथ है क्योंकि पहला ऑवरी डाल रहें तो डिफेंड पर सैथ है वो उसके बाद आप चाहिए तो नॉर्मल पर सेट कर सकते हो आपके हिसाब से रहागा जैसे आपको सिलेक्ट करना हो और तो ये तीन आप अप्शन सेलेक्ट कर सकते हो इनमें से कोई एक और एक बार में ही जो दोनों बॉलर है उनका आप अग्रेशन सेट कर सकते हो या तो defensive रख सकते हो ने या फिर attack mode में या फिर normal और swipe करेंगे यहाँ पर जो है baller का नाम है यहाँ से information निकाल सकते हो fresh status लिखा हुआ भी fresh एकदम फिर tired हो जाते हैं और उसके बाद एक और condition रहती है exhausted तो exhausted में तो फिर चेंजी करना पड़ता है switch baller button तो जब हमारा baller ठक जाएगा है तो switch baller button पर क्लिक करके हम baller change करेंगे change player aggression और उसके नीचे button है change player aggression तो दो batsmen रहते हैं तो उनके लिए आप चाहें तो player का aggression change कर सकते हैं अलग-अलग batsmen है तो उनके लिए कि जो first batsman है तो उसके में अलग वो defensive balling करेगा second batsman है तो उसके लिए attacking mode में राएगा तो ऐसे आप set कर सकते हो मौमद शामी और ऐसी वो information सारी information fresh switch baller change player aggression और ये computer की जो team है न्यूजिलेंड उसके जो है batting aggression उसके बारे में है और अभी वो normal खेल रहे हैं मार्टिन गप्टिल और ये information प्लेयर इंफो बटन ये information देख सकते हो एच निकल्स है और तो इस्टार्ट करते हम अपना match तो बस next over पे क्लिक करना है तो हम देखते हैं किस ball पे कितने run मिले ball one पे one run मिला है दूसरी ball पे 2 run मिले तीसरी ball पे एक run मिला है चोती ball पे कुछ नहीं मिला होना है पांच वे ball पे 5 run मिले और थाट वे ball पे कोई run नहीं मिला है ठीक है अब next over डालेंगे 19 ओवर बचे एक विक्ट गिला होमस शामी ने पहले विक्ट लिया है और साथ रन पर ये आउट हुआ ये प्लेयर इन का ठीक है कंटिनू पर क्लिक करेंगे ये जो ट्रिंग ट्रिंग करके आवज आ रही है तो ये 6 और 4 पढ़ते हैं ठीक है उसके आवज आती है ये 4 रन 6 रन नेक्स ओवर क्लिक करेंगे चलो ये ओवर ठीक गैस पर कोई शॉर्ट नहीं पड़ा बड़ा बाउंडरी नहीं मिली है ये एक और विकेट गिरा उमोमच अभी ने दूसरा विकेट भी ले लिया है मार्टिन गप्टिल का 14 रन बना के गए दस बॉल के ठीक है देख लेते हैं ये टाइड हुए हैं या अभी फ्रेश हैं देखाए ये जस्विंदर भूम रहा है जो वो टाइर हो चुक रहे हैं थक गए हैं तो इनको चेंज करेंगे हैं दूसरा बॉलर लेकिए आएंगे नई मिडिल ओवर में हम मतलब अगर ओवर कंप्लीट नहीं किया है तो उसमें हम चेंज नहीं कर सकते हैं कंप्लीट करना पड़ेगा कंटिनी ओवर लेकाएं जैसे विकेट गरता ना तब फिर कंटिनी ओवर ओवर ऑप्शन आता है यानि कि पूरा ओवर खत्म करना है उसके बाद ही हम बॉलर चेंज कर सकते है चलो एक ओवर डाल देते हैं चार चार ओवर डाल सकते हैं वैसे ये बॉलर चलो ये ओवर भी अच्छा गया है और एम शामी ने दूसरा विकेट भी ले लिया है स्पाइब करेंगे ओवर को अपने शाट लग गया है टोटल अगर देखना हो तो उपर स्वाइब करेंगे स्वाइब करते जाओगे तो आपको मिल जागे इनका टोटल न्यूजिलेट का टोटल का है तो 56 रन बंच चुके तीन विकेट के नुकसान पर चॉल एक विकेट और गे रहा एम शामी ने एक और विकेट लिया है के विलियम सन चावालिस रन पर आउट हुए के विलियम सन तो बॉलर बतल नहीं पड़ेगा भी बारा ओवर बचें अब तो चार ओवर पूर कर लिए हैं जस्विंदर बॉम्रान है और 24 रंदी हैं विकेट को इसा नहीं लिया यानि कि अब यह बिल्कुल बॉलिंग यह प्लेयर कर ही नहीं सकता है तो बदलना होगा स्विच बॉलर पर जाएंगे और अब इस्पिन अटेक को लगाएंगे हम तो पूरी इंफर्मेशन रहती रैंक क्या है और कैसे बॉलर स्पिनर है या फास्ट बॉलर है तो स्लेक्ट कर लेतें और वह में शामी को भी चेंज करना होगा यहां लिखा गया फ्रेश तो यूजवें रिच्च हैल अभी फ्रेश नहीं किता हूं तो चार विखिट लिए हैं एम शामी ने और इनने अपना कोटा पूरा कर लिया है जजविंदर भूमरान है और एम शामी ने अब बॉलिंग स्टार्ट करते हैं चलो एक शॉट लगा दस ओवर हो गए और सत्ता वन रन हो गए उनके ये एक विकेट गिरा चलो चलो दो रन पर ये पविलियन की तरफ ओक वाटन में क्लिक करेंगे कंटीनु ओवर शॉट लग गया अभी तुम इसमें बॉलर चेंज नहीं करता हूं लेकिन आप जब खेलें तो जैसे वो टायर्ड हो तब ही उसे बदल लेना क्यूंकि जैसे ही आपका प्लेयर टायर्ड होता है बॉलर तो जो हमारी अगेंस जो खेल रहें जो टीम वो अटैक शुरू कर देती हैं ये एक गिरा विकेट के यादव ने विकेट लिया एक और विकेट गराए सी ओवर मैं जीरो रन पे जो है ये प्लेयर चला गया चलो ने नेक्स्ट ओवर डालें उससे पहले जड़ा मैंच का स्टेटस देख लेते हैं छे और बचे इन्फो टैप स्कोर कार्ड टैप मैंच स्टाट्स टैप फॉर पहले तो आग्रेशन चेंज करते हैं चेंज प्लेयर अग्रेशन आटव लिस्ट के याद आप स्कोर कार्ड टैप तो यूजर टीम अग्रेशन अटैक तो अटैक पे लगाते हैं तो इससे जो दोनों बॉलर हैं वो अटैक मोंड में खेलेंगे और ये दोनों ठक चुके हैं टायर्ड लेखा है उनकी स्टेटस पे तो इनको चेंज कर लेते हैं हम हालति पांडिया को से लग रपते हैं और कुल्दी प्यादों को भी चेंज कर देंगे हम जड़ेजा को ले आते हैं और अब बॉलिंग करेंगे अटेक मोंड में एक दो ओवर करते हैं टीके पांच अधर मना के आउट हो गया एक और विक्ट करेंज यह ओवर में टीके जड़ेजा नहीं दिया शॉर्ट लगा दिया उसने जाते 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 ओवर खतम होने तक अगला ओवर शुरू करें उससे पहले मैं आपको प्लेयर का अग्रेशन चेंज करके दिखाता हूं अभी मैंने पुरी टीम का जो अग्रेशन है जो दोनों बॉलर है वो उन और हम एक प्लेयर जो हमारे एक बोलर हो उसका अग्रेशन चीज करना हो तो देखो ऐसको करेंगे जैसे आप्षिन आयों इस प्र डबल क्लिक करना है जिस भी प्लेयर का आपको अग्रेशन चींज करना है उसके ही आँ चेंजिपलेयर की बगल में लिखा रहाएगा ठीक है स्वाइप करते आएगे तो आपको मिल जाएगा और फिर स्वाइप करना है और जब चेंजपलेयर अग्रेशन पर क्लिक करेंगे तो फिर ऑप्षिन आएगा वर्सिस और जिस बैट्समें जो अभी जो दो बैट्समें खेल रहे हैं उनके नाम लिखे रहेंगे टी लेथम डिफैंजिव नॉर्मल अभी अटैक पर से तो हम इसे नॉर्मल कर देखे हैं ठीक है नॉर्मल कर दिया और टी बोल्ड उन उन मतलब यह जो बैट्समें इसके खिलाफ कैसा रहेगा अग्रेशन डिफैंड पर कर देते हैं ठीक है एक पर नॉर्मल कर दिया और अब हम खेलेंगे अग्रेशन नॉर्मल करेंगे यह थक चुके प्लेयर इसलिए शॉर्ट लग रहे हैं तो ओवर खतम हो चुके है इनिंग खतम हो चुकी है और टोटल देखते हैं बहुत बड़ा स्कोर बना लें इनने 179 व्यू स्टेटस देखना हो तो पहले स्टेटस देख लेते हैं तो इनके इतने जो है रन बने है 19 ओवर में नाइटीन पॉइंट जिरो ओवर में इंडिया तो यह पूरा उनका जो है स्कोर कार्ड है इसमें किस ओवर में कितने रन बनें तो वो सब लिखा रहाएगा कितने विकेट गिरें तो वो पूरी इंफोर्मेशन रहेगी आप स्वाइब करकर देख लेना तो अब हमें बैट्समें सेलेक्ट करना है ओपनिंग के लिए तो ओपनिंग जोड़ी हमारी तो शर्मा और शिकरता वा नहीं है रहे लेफ्ट अंड राइड पर क्लिक करेंगे इसमें वैसे ही आप टीम का अग्रेशन सेलेक्ट कर सकते हो जैसे बॉलर का सेलेक्ट करते हैं वैसी सब कुछ बैट्समें का भी सेलेक्ट कर सकते हो करिका पर टीम कभी सेलेक्ट कर सकते हो की पर टीम कैसा खेले डिफैंशिफ के लिए नॉर्मल खेले आटैक में खेले और प्लेयर कभी सेलेक्ट कर सकते हो जो तो बॉलर्स रहते हैं तो उन्हें टार्गेट करके खेले यांद दो बॉलर्स है तो दोनों के मेला अग्रेशन दिखा सकता है प्लेयर किसी में टैक किसी में डिफेंस तो वो सिलेक्ट कर सकते हूँ तो अभी तो हम गेम स्टार्ट हुआ तो डिफेंस से भी खेलेंगे चलो डिपेंट पर ही है क्लिक क्या नेक्ट पर चलो एक सॉट लगा एक एक दो दरन भी ले ले दे और जब शॉट पड़ता है बाउंडरी मिलती ही तब एक साउंड आता है इंडिया के रण देख लेता हूँ चार ओवन में 20 रण नहीं अब अग्रेशन दिखाने ही पड़ेगा नहीं तो मैच हाँ से निकल जाएगा टीम कई बढ़ा देता हूँ भी मैं अग्रेशन पंद्र ओवर बचे हैं भी डिफेंड नहीं अटेक करना पड़ेगा अब नेक्ट पर क्लिक करेंगे एक शॉट लगा भी कुछ नहीं लगा इसमें तो सिंगल रन नहीं मिले तो सिंगल रन आप स्वाइप करकर के चेक कर सकते हो कितने मिले किस बॉल पर कितने ये दो बाउंडरी मिली ये 50 ओभी लगता है हिट मैन ने 50 कर लिए अपनी 32 बॉलों में 50 रन कर लिए है रोई शर्मा ने अरे किसका विक्ट गिर गया तो साओधी की वॉल पर विक्ट चला गया रोई शर्मा का 73 रन बना के और अब हमें बैट्समैन चींज करना पड़ेगा तो अगला बैट्समैन है हमारा सेलेक्ट कर लेते हैं अभी तो अटैक मोड में खेलेंगे और रन देख लेते हैं एक बार इंडिया ग्यार ओवर हो गए और पिंच आने वे रन बन गए और एक और विक्ट गया है कौन गया विराट कोली का विक्ट गिर गया है दो वाल में अगला वैट्समैन सेलेक्ट रहेगा तो महेंदर सिंग दोनी का विक्ट गिर गया है और अब हमें डिफेंसिव बोर्ड में जाना होगा ने तो हम बैट्समैन सेलेक्ट कर लेते हैं और अब जो है डिफेंसिव मोड में जाते हैं या तो नॉर्मल मोड सेलेक्ट करते हैं नहीं तो फुल टीम अभी से मिट जाएगी अभी चिंज नहीं कर सकेंगा ग्रेशन कंटीनु करना पड़े हो पहले तो साथ ओवर बचे हैं तो चलो नॉर्मल में चलते हैं नॉर्मल क्लिक कर दिया पांच ओवर बचें अटेक मोड में जाना होगा और स्कोर अभी हासिल करना है मैं अटेक कर लेते हैं और अब अटेक करेंगे हम विकेट गया अटेक के चिपकर में अठार बॉल खिली ओ दस रन बनाएं और नेक्स बैट्समें कौन मिलेगा अब बच्च पंत जो है इंडिया वज़रू जिताएंगे अब चलो इस रन देख लेते हैं कितने सोला ओवर हो गए हैं और इंडिया वन हंड्रेट ट्वेट ट्वेट करेंगे फिर विकेट के तावर अठाइस अनुन मना के अस्टावन भी पविलियन के तरफ चलते हुए है अगला बेट्समें सेलेक्ट करेंगे हम तो हम डाइट आटक मोड में रहेंगे क्योंकि ओवर इतने नहीं है नेक्स्ट ओवर नेक्स्ट ओवर करेंगे एक विकेट और गया जीरो रन बनाकर चलते दूसरे प्लेट करेंगे नाइंग वाइचाहल के यादाव को नेक्स्ट ओवर नेक्स्ट ओवर यह शॉट में लाइस में तो चैविक्ट गर गए हैं और अठार ओवर हो गए हैं एक विक्ट ओवर चला गया एक रन बनाकर ठीक है तो चैविक्ट को यूज करेंगे हैं अच्छाइब को सेलेक्ट करते हैं अब हम कितने ओवर बचें देख लेते हैं एक यूज की ओवर बचाएब तो विक्ट गया और तो रिशाब पांद का विक्ट के रहा सोलर रंड बनाकर इस विनर भूम राव है तो रही सेलेक्ट करेंगा इस विक्टेडप तकी खांद, आ छो सेलेक्ट परफ़ समय डो एवर नच्छत के यूमी यूजशबर सानस सामँ अविक्ट ध्ट के डो सेलेटिवस्पाइबर शॉट लगा तो मैच एंड हो गया और रिजल्ट पता यह क्या होगा 27 रॉन्स ग्राइब मैच जीत गया है और मैं एक बात बता दूँ आपको अभी मैंने देखा इसमें जो जश्विंदर भूमरक की जगे रोह शर्मा का नाम दिखा रहा था तो इससे थोड़ी दिक्कत हो सकती है लेकिन आपको देखना होगा सबसी नीचे जो प्लेयर का नाम रहेगा अब देख लेना इसमें कोई बग होगा इस वाज़से ऐसा हो रहा होगा और आगे जाके हो सकता है यह बग ठीक हो जाए मैंने भी अभी देख खेलना है ठीक है जब बॉलर अटेक करें तब आपको डिफेंसिव खेलना है और जब वो टायड हो तब आपको अटेक करना है ठीक है तो ऐसे गीम खेलना है तो अब यहाँ पे स्वाइप करकर देखेंगे मैच पे सेलेक्ट है वी पॉइंट स्टेबल देखने के लिए आप इस पर क्लिक कर सकते हो प्लेयर स्टेटस देखना हो तो इस पर चेक कर सकते हो तो यह पूरा जो है उस मैच का हाल इसमें लिखा आए इंडिया के कितने रन बने कितने ओवर में बने और न्यूजिलेट ने वो मैच कितने रन से जीता कितने रन बनाए थे वो सब लिखाई ठीक है इस स्कोर कारड यहाँ चैकर सकते हो second T20 Christ Church में होगा वो आपको खिलना है तो फिर start match पे क्लिक करना है तो ऐसे ही game खिलना है ठीक है मैं tutorial बना थे इसलिए जल्दी जल्दी खिलना है लेकिन आपको जब baller tired हो तब attack करना है और जब वो fresh रहे तब आपको defensive खिलना है ठीक है तो ऐसे इसमें score बनाना है और मैं जीतना है ठीक है तो ऐसे ही game खिलना है और कोई चीज अगर साँजबना है तो comment करके मुझे पूछ लेना मैं बता दूँगा ठीक है तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई